Hello student, welcome to RCI Edu Hub chemistry online class. तो प्यारे बच्चों, हमने लास्ट टाइम पे आधुनिक आवर्त सारणी की बात कर ली थी और 100 से अधिक परमाणु क्रमांक रखने वाले तत्वों के नामकरण की बात कर ली थी। अब हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे कि तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, कि तत्वों को उनके कोश में उपकोश में हम कैसे भरते हैं, उनके जो तत्वों में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उन इलेक्ट्रॉन को हम कैसे भरते हैं, इसको हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो स्टूडेंट यहाँ पर देखते हैं सब हम तत्वों का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरना मतलब कि इलेक्ट्रॉन को भरना। ठीक है स्टूडेंट, सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि सर जी जो इलेक्ट्रॉन हैं वो इलेक्ट्रॉन हमारे पास में कितने होंगे किसी भी तत्व के पास में। तो प्यारे बच्चों देखना सामने आपके पास में मान लो एक परमाणु दिया गया है नाइट्रोजन। कौन दिया गया है? नाइट्रोजन। और नाइट्रोजन परमाणु है, इसका परमाणु क्रमांक जो होता है 7 और परमाणु जो भार होता है ये होता है 14। तो स्टूडेंट ये जो नीचे जो संख्या लिखी होती है इसको तो हम बोलते हैं परमाणु क्रमांक। क्या बोलते हैं? परमाणु क्रमांक। और ऊपर जो संख्या लिखी होती है इसको बोलते हैं परमाणु भार। नीचे जो संख्या लिखी होगी किसी भी तत्व के उसको हम बोलेंगे परमाणु क्रमांक, और ऊपर की तरफ जो संख्या लिखी होती है उसको हम बोलते हैं परमाणु भार। अब परमाणु क्रमांक होता क्या है कि आवर्त सारणी में कोई भी तत्व जितने नंबर पर आता है या जितने नंबर पर व्यवस्थित होता है उस तत्व को या उस तत्व के उस नंबर को उसका परमाणु क्रमांक कहा जाता है। कि आवर्त सारणी में जो परमाणु जितने नंबर पर आता है उसकी उस संख्या को उसका परमाणु क्रमांक कहा जाता है। यहाँ पर जो नाइट्रोजन जो परमाणु है ये 7 नंबर पर आता है, अतः इस 7 नंबर को इसका परमाणु क्रमांक कहा जाता है। अब यहाँ पर स्टूडेंट जो परमाणु क्रमांक जो होता है इसको केमिस्ट्री में हम Z से लिखते हैं। तो यहाँ पर परमाणु क्रमांक कितना हो जाएगा? 7। ठीक है स्टूडेंट, अब बात करते हैं इसमें इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, प्रोटॉन कितने होंगे और न्यूट्रॉन कितने होंगे। तो स्टूडेंट सीधा सा है कि आपके पास में जितना Z होता है उतना ही E होता है, जितना E होता है उतना ही क्या होता है, P होता है। तो यहाँ पर आपके पास में इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? 7, और प्रोटॉन कितने होंगे? 7। अब न्यूट्रॉन कैसे निकालो? तो न्यूट्रॉन का होता है A minus माइनस P। ठीक है सर, A क्या होता है, ये जो परमाणु भार दिया हुआ है इसको केमिस्ट्री में A से दर्शाते हैं। किससे दर्शाते हैं? A से दर्शाते हैं। तो जब भी आप न्यूट्रॉन की संख्या निकालेंगे तो परमाणु भार में से परमाणु क्रमांक को क्या करेंगे, घटा देंगे। ऊपर वाली संख्या में नीचे वाली संख्या क्या करेंगे, घटा देंगे। तो जो संख्या आपके पास में आएगी वो न्यूट्रॉन की संख्या कहलाएगी। तो यहाँ पर क्या होगा, 14 माइनस 7 7। तो हमारे पास में यहाँ पर परमाणु क्रमांक कितना था, 7, इलेक्ट्रॉन 7, प्रोटॉन 7, न्यूट्रॉन कितने आ गए स्टूडेंट, 7 आ गए। अब बच्चों मैं ये बताना चाह रहा हूं कि किसी भी परमाणु के पास परमाणु क्रमांक, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन व न्यूट्रॉन की संख्या समान हो भी सकती है वह नहीं हो सकती, लेकिन हमेशा किसी भी परमाणु के पास में परमाणु क्रमांक, इलेक्ट्रॉन व प्रोटॉन की संख्या हमेशा समान होगी, लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या समान हो भी सकती है वह नहीं हो सकती। तो हम यहाँ लिखेंगे कि कोई भी परमाणु जो होगा उसमें Z जो होगा E के बराबर, E जो होगा P के बराबर, ये जो तीनों संख्याएं होंगी वो एक दूसरे के बराबर होंगी, लेकिन N का मान इनके बराबर हो भी सकता है, हो भी सकता है, और N का मान इनके बराबर नहीं हो सकता, हो भी नहीं सकता। लेकिन Z, E व P हमेशा समान होंगे। क्या कहना चाह रहा हूं स्टूडेंट, मैं ये बोल रहा हूं प्यारे बच्चों कि हमारे पास में जो परमाणु क्रमांक है, परमाणु क्रमांक की जो संख्या होगी वही इलेक्ट्रॉन की संख्या होगी, वही क्या होगी, प्रोटॉन की संख्या होगी। अब बात ये करते हैं कि सर न्यूट्रॉन क्या होगा, तो न्यूट्रॉन जो होगा वो परमाणु द्रव्यमान में से अगर परमाणु क्रमांक को हम घटा देंगे तो हमारे पास में न्यूट्रॉन की संख्या आ जाएगी। न्यूट्रॉन की संख्या इनके बराबर हो भी सकती है और नहीं हो सकती। सर बराबर कब होगी, जब ऊपर वाली संख्या मतलब परमाणु भार जो हो परमाणु क्रमांक का क्या होना चाहिए, दुगना होना चाहिए। अगर क्या तो दुगना से ये कम हुआ या दुगना से थोड़ा बहुत ज्यादा हुआ तो इसमें n का मान कभी समान नहीं आएगा, बाकी तीनों समान होंगे। जैसे कि एग्जाम्पल बात करते हैं, हमारे पास में दिया हुआ है ये पोटेशियम का जो परमाणु क्रमांक होगा यहाँ पर कितना होगा स्टूडेंट, यहाँ पर Z का मान होगा 19, इलेक्ट्रॉन भी कितने होंगे 19, प्रोटॉन भी कितने होंगे 19, लेकिन न्यूट्रॉन कितने होंगे 20। क्योंकि यहाँ पर जो परमाणु भार जो है वो यहाँ पर परमाणु क्रमांक का क्या हो गया, डबल से एक ज्यादा, दुगने से क्या हो गया ज्यादा। तो यहाँ पर आपके पास में Z, E व P तो क्या होंगे समान, लेकिन न्यूट्रॉन समान नहीं होंगे।
ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की, कि किसी भी परमाणु में उसके परमाणु क्रमांक जो होगा वही क्या कहलाएगा, इलेक्ट्रॉन कहलाएगा, और इन इलेक्ट्रॉन को भरना ही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहलाता है। अब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो होगा उसके विद्यार्थियों हम एक सीधी सी ट्रिक याद कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की जो ट्रिक होगी वो हम ये बोल सकते हैं इसको स सप सप सडप सडप सफडप सफड। इस स का मतलब क्या होगा, इस स का मतलब होगा विद्यार्थियों एस, और कौन सा एस होगा, 1s। ठीक है, इस स का मतलब क्या हो जाएगा 2s, और इस पी का मतलब क्या हो जाएगा 2p। इन दोनों के एक साथ 2 खत्म हो गया, फिर क्या लिखेंगे 3s 3p। अब कौन आएगा, 4 आएगा, तो यहाँ आएगा 4s और ये d आ गया तो d का मतलब होगा 3d श्रेणी। विद्यार्थियों हमने लास्ट वीडियो में अगर बात नहीं की है तो फिर बताता हूं कि डी ब्लॉक में हम 4 श्रेणी की बात करते हैं, 3D श्रेणी, 4D श्रेणी, 5D श्रेणी और 6D श्रेणी। तो ये 3D के तत्व होंगे। यहाँ पर हमारे पास में आ जाएगा 4p। अब इसकी बात करते हैं कौन आएगा, 5s 4d 4 5p। ठीक है, अब इसकी बात करें, इस स का मतलब हो जाएगा 6s, इस फ का मतलब होगा F। F जो उपकोष होंगे, F जो ब्लॉक होगा उसके तत्व की बात करेंगे, और कितना होगा ये हमेशा जो होगा ये S से कितना कम होगा, 2 कम होगा, तो यहाँ पर कौन आएगा 4F, यहाँ पर कौन आएगा आपके पास में 5D और यहाँ पर कौन आएगा 6P। अब इसकी बात करते हैं, ये क्या हो जाएगा 7s 5F 6D और 7P। बच्चों यहाँ पर जो हमारे पास में जो S जो होता है ये नंबर है, और P हमेशा S व P के जो नंबर होंगे वो क्या होंगे, बराबर होंगे। लेकिन जो D जो होगा उसको हम बोलेंगे n-1, इनसे कितना कम होगा, 1 कम होगा, और F जो होगा वो इनसे कितना कम होगा, 2 नंबर कम होगा। मतलब कि अगर हमारे पास में ये जो संख्या है 6 है तो ये संख्या कितनी होगी हमारे पास में 5, तो ये संख्या कितनी होगी हमारे पास में 4। और हमने पढ़ा था लास्ट वीडियो में कि F में हमारे पास 2 ही श्रेणी आती हैं, 4F व 5F। ठीक है, अब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की बात करते हैं तो यहाँ पर हम जनरली रूप से देखें तो कोई भी एक तत्व लेते हैं, जैसे कि हमने तत्व यहाँ पर जो परमाणु लिया वो लिया सोडियम, और सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है विद्यार्थियों, 11 होता है, परमाणु भार कितना होता है, 23 होता है।
अब हम इसमें इलेक्ट्रॉन भरेंगे, ये एस ब्लॉक, ये पी, इसको हम बोलेंगे एस उपकोष, एस उपकोष, पी उपकोष, ठीक है। अब ये जो इलेक्ट्रॉन है ये कौन से उपकोष में जाएगा, यह उसी ब्लॉक का तत्व कहलाएगा। जैसे कि यहाँ लिखते हैं 11 इलेक्ट्रॉन है तो हम कैसे बोलेंगे, एस में हमेशा स्टूडेंट एक डिब्बा होता है, एक उपकोष होता है, एक उपकोष में हम दो ही इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं। एक इलेक्ट्रॉन रहेगा सीधा, एक रहेगा उल्टा, मतलब कि इसका चक्रण जो होगा वो होगा पॉजिटिव और इसका जो चक्रण होगा वो क्या होगा हमारे पास में नेगेटिव। ये होगा प्लस माइनस 1/2, ये भी क्या होगा प्लस माइनस 1/2 होगा। स्टूडेंट इसको एस में हम हमेशा दो इलेक्ट्रॉन भरेंगे उपकोष में। पी जो उपकोष होता है इसमें हमारे पास में 3 कक्षक होते हैं, इसमें हम जो इलेक्ट्रॉन भर सकते हैं मैक्सिमम हम 6 इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं। डी जो होगा, डी में हमारे पास में जो उपकोष है इसमें 5 कक्षक होते हैं, 5 कोष होते हैं, इसमें हम कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, हम 10 इलेक्ट्रॉन तक इसमें रख सकते हैं। और एफ जो हमारे पास में होता है उसमें हमारे पास में एफ जो उपकोष होता है उसमें हमारे पास में 7 कोष होते हैं, 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है विद्यार्थी। हमारे पास में ये हो जाएंगे, अगर इनका नाम हम करें तो ये होगा PX, इसको मान लो PZ, ये हो जाएगा PY, इसको हम बोल सकते हैं dx square y square, इसको बोल सकते हैं dz square, इसको बोलेंगे dxy, इसको बोलेंगे dyz और इसको बोलेंगे dzx। अब हमें इलेक्ट्रॉन को भरना है तो स्टूडेंट हमें इस ट्रिक को लगाना है स सप सप, ठीक है। अब बताओ सबसे पहले कौन आएगा, स आएगा, इस स का मतलब कौन आएगा 1s, और 1s में हम कितने इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं, हमारे पास कितना डिब्बा आएगा एक, कितने इलेक्ट्रॉन दे सकते हैं दो, कितने इलेक्ट्रॉन लगा देंगे दो लगा देंगे। अब फिर हमारे पास में कौन आएगा, देखो हमारे पास इलेक्ट्रॉन की जो संख्या है, इलेक्ट्रॉन की संख्या जो हमारे पास में है वो कितनी है 11। हमें 11 इलेक्ट्रॉन भरने, कितने भर दिए हमने, दो ही भरे। अब आगे चलते हैं, कौन आ रहा है हमारे पास में 2s, वापिस से s, कितने इलेक्ट्रॉन भरोगे दो, कितने भर दिए दो। कौन आ रहा है हमारे पास में 2p, कितने इलेक्ट्रॉन भरोगे यहाँ पर, p में देखो 2 और 2 4, हम p में कितने भर सकते हैं 6, 1 2 3 4 5 6, 6 2 8 2 10, 10 इलेक्ट्रॉन हम भर चुके हैं। अब हमारे पास में कौन आएगा 3s आएगा। तो स्टूडेंट ये हो गया 3s, और 3s में कितने इलेक्ट्रॉन जाएंगे, हमारे पास में इलेक्ट्रॉन है 11, हम ऑलरेडी कितने भर चुके हैं 10, कितने इलेक्ट्रॉन जाएगा 1 जाएगा। तो ये इसका क्या हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा, क्या हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा।
ठीक है, अब हम किसी भी तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल सकते हैं। उस तत्व का परमाणु क्रमांक हमें पता होना चाहिए। अगर उस तत्व का परमाणु क्रमांक हमें पता है तो हम उस तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बहुत आसानी से इस ट्रिक के द्वारा निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपको हमेशा ऐसे निकालना है, स सप सप सडप सडप सपडप सपडप। इसका मतलब क्या होगा कि ये जो होगा ये 1s है, और 1s का मतलब जो होगा यहाँ पर ये फर्स्ट आवर्त का तत्व होगा। ये कौन से आवर्त का तत्व हो रहा है आपके पास में, सेकंड का। ये कौन से का हो रहा है आपके पास में, थर्ड का। ये कौन से के तत्व हो जाएंगे, फोर, ये फिफ्थ, ये हो जाएंगे आपके पास में सारे के सारे छठे आवर्त के तत्व। ये कौन से हो जाएंगे, सातवें आवर्त के तत्व हो जाएंगे। और विद्यार्थियों बच्चों, आवर्त सारणी में जो थर्ड वर्ग है उसमें सबसे अधिकतम तत्व पाए जाते हैं, थर्ड बी, या फिर बोले तीसरा जो वर्ग है सबसे अधिक तत्व पाए जाते हैं। और कितने पाए जाते हैं, 32। ठीक है, बाकी बातें हम करेंगे अगली क्लास में।